आप बोलो ना कि खेसारी लाली आदो हीटर होते हैं हाँ हीटर होते हैं यह वो एकदम से हॉट है एकदम से हॉट है तो जी है मरे दोस्तों इंतिजार की घड़ी हुई समापत और आज बताने जा रहे हैं आप लोगों को बहुत ही बड़ा कुछ खास बस आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को अंत तक देखिएगा छोटा सा वीडियो है लेकिन जानकारी बहुत ही बड़ा दूगा मेरे भाई चलिए चैनल को सब्सक्राइब ने कि होंगे तो सब्सक्राइब करके भी जुड़ जाईएगा चलिए शुरुआत करते हैं आज की जनकारी नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त भी साव स्वागत हमारे चैनल होच प्रिया जहान में और आज की इस वीडियो में आप लोगों को बता दे कि जिस चीज का इंतिशार मैं खुद बेसबरी से कर रहा था वो चीज आज आ गया मेरे भाई खेसारी बहिया का वो गाना जिसमें खेसारी बहिया और निलमगिरी का जोड़ी देखने के लिए मिलने वाला है और खेर मैं इस जोड़ी का बहुत ही बड़ा दिवाना हूँ पहला सोंग जब आया था रखले बाडू पाओ भर हिलवले बाडू गाओ भर उसी समय से मुझे ये जोड़ी बहुत ही पसंद है और उससे पहले भी मैं बहुत सारे विडियो बना चुका था कि प्लीज निलमगिरी को भईया अपने गाने में लाईए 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 मतलब ऐसे 5-6 विडियो में बहुत पहले से बनाते आ रहा था और जैसे ही जोड़ी का नाम सुना तो मैं एक्साइटेड लेवल अपना रोख नहीं पाया और आप लोगों को बताने के लिए काफी ज़्यादा एक्साइटेड हो गया आप लोगों को बता दे कि कमर डाइमेज खेसारी लार यादों के साथ निलंगिरी का ये गाना बहुत ही जल्द आप लोगों के बीच अराध्या फिल्म से आने वाला है इस गाने के लिरिक्स राइटर के बारे में आप लोगों को बताया जाए तो वही पुराने अंदास वाले लिरिक्स राइटर कुंदन पृत जी इस गाने को लिखे हैं जो की बहुत ही बेहतर सौंग लिखते हैं मेरे भाई और जब भी खेसारी भीया के साथ आए हैं तो अवाल मचाएगा और आध्या फिंस कोई छोटा मोटा ब्यक्ति का छोटा मोटा चैनल नहीं है बहुत ही बड़े बिजनिसमेन का बंटी आदो जी का चैनल है और उन पर जो भी प्रोजेक्ट आता है उसके लेबल में कोई कंप्रुमाइज नहीं होता है तो ये सौंग अथी जबरजस्त होने वाला है फिर मुझे तो उमीद है कि कुछ रिकॉर्ड भी कारम केगा लेकिन आपको कितना उमीद है कोमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि कितना बेसबरी साब इंतिजार कर रहे हैं नए गाने का और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते जाएगा मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में वीडियो को पुरा देखने के लिए सबी दोस्तों को दिल से धन्यवाद